Hello friends, welcome to home food recipes. आज हम बनाएंगे मुंबई का फेमस street food cheese masala pav, जो खाने में बहुत ही चटपटा होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप इसे शाम के नाश्ते में जब भी भूख लगे तब बना के खा सकते हैं या फिर बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो इसकी सामग्री देख लेते हैं। cheese masala pav बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ी साइज़ का प्याज बारीक काट के ले लिया है। एक बड़ी साइज़ के टमाटर को मैंने बारीक काट लिया है। ये मैंने बारीक कटा हुआ हरा शिमला मिर्च लिया है आधा पीस। ये मैंने बारीक कटा हुआ लाल शिमला मिर्च लिया है, ये भी आधा पीस है। और अगर आपके पास सिर्फ हरा शिमला मिर्च है तो आप वही लीजिए। ये मैंने butter लिया है, pav bhaji masala लिया है एक बड़ा चम्मच, नमक लिया है आधा चम्मच, तीखी लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, बारीक कटे हुए हरे धनिया दो बड़े चम्मच, अदरक लहसुन की पेस्ट एक चम्मच, जीरा one fourth teaspoon, Kashmiri red chilli powder लिया है एक चम्मच, ये सिर्फ कलर के लिए है। और मैंने दो pav ले लिए हैं। मैंने गैस पे एक तवा गरम करने के लिए रख दिया है। आप चाहे तो इसे पैन में भी बना सकते हैं। तो इसमें अब हम सबसे पहले butter डालेंगे। ये दो बड़े चम्मच जितना butter है। तो अब butter अच्छे से मेल्ट हो जाए उसके बाद हम इसमें जीरा डालेंगे। अब जीरे को हम अच्छे से भुनने देंगे। जीरा भुन जाए उसके बाद हम इसमें बारीक कटे हुए प्याज डाल देंगे। अब इस प्याज को भी हम स्लो फ्लेम पे एक से दो मिनट तक भुनने देंगे। मैंने प्याज को दो मिनट तक भून लिया है। अब हम इसमें अदरक और लहसुन की पेस्ट डाल देंगे। अब इस अदरक लहसुन की पेस्ट को भी हम स्लो फ्लेम पे आधे मिनट तक भून लेंगे। अदरक और लहसुन की पेस्ट भुनने के बाद अब हम इसमें बारीक कटे हुए शिमला मिर्च डाल देंगे। तो ये हरे शिमला मिर्च डाल देते हैं, लाल शिमला मिर्च भी डाल देंगे। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करके फिर से दो मिनट तक कुक कर लेंगे। शिमला मिर्च को भी मैंने एक से डेढ़ मिनट तक कुक कर लिया है। अब हम इसमें बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद तुरंत ही हम इसमें salt डाल देंगे ताकि टमाटर जल्दी से कुक हो जाए। तो इसे भी अब हम दो मिनट तक अच्छे से कुक कर लेंगे।
अब हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे। तो pav bhaji masala डाल देंगे, तीखी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब फिर से हम सब कुछ अच्छे से मिक्स करके इसे आधे मिनट तक कुक करेंगे। मसालों को भी मैंने आधे मिनट तक कुक कर लिया है। तो अब हम इसमें बारीक कटे हुए हरे धनिया डाल देंगे। अगर आपको इसमें नींबू का रस निचोड़ना हो तो भी आप निचोड़ सकते हैं। तो अब हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अब हम पाव को सेकने पे के लिए भी यही पैन यूज़ करेंगे। तो इसके लिए ये मसाला जो हमने बनाया है इसे साइड पे कर लेंगे। अब इस पैन में थोड़ा सा butter डालेंगे। मैं यहाँ पे एक चम्मच जितना butter डाल रही हूँ। अब इस पे हम पाव रख के दोनों तरफ butter लगा के अच्छे से पाव को सेक लेंगे। आप चाहे तो इसमें ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं, पर butter से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। जब पाव एक तरफ से सिक जाए तो दूसरी तरफ टर्न कर लेंगे और दूसरी तरफ से भी इसे अच्छे से सेक लेंगे। अब पाव दोनों तरफ से सिक चुके हैं तो अब हम इसे खोल के बीच में भी थोड़ा सा butter लगाएंगे। अब इसे भी हम उल्टा करके सिकने देंगे अच्छे से। पाव अच्छे से सिक चुके हैं तो अब हम इसे फिर से सीधा कर लेते हैं और हमने जो मसाला बनाया था वो हम इसमें फिल करेंगे। तो लास्ट में हम इसमें पहले चीज़ ग्रेट कर लेते हैं। ये प्रोसेस चीज़ है तो बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाता है, इसलिए पाव सेकने के बाद इसे लास्ट में ही ग्रेट करें। अब इसे थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। अब इस मसाले को हम पाव के बीच फिल कर लेंगे। अगर आपको पानी डालने की ज़रूरत लगे तो आप दो से तीन चम्मच जितना पानी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे पानी ऐड नहीं किया है। तो इसे चम्मच से ही फिल कर लेते हैं। चम्मच से काफ़ी इजी रहता है। ये मसाला मैंने फिल कर लिया है। तो अब हम इसके पाव के ऊपर भी थोड़ा सा मसाला लगाएंगे। तो ये हमारा cheese masala pav रेडी हो चुका है। इसे हम सर्व कर लेंगे।
मैंने masala pav को सर्व कर लिया है, तो इसे हम थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर लेंगे। अब थोड़े से बारीक कटे हुए हरे धनिया से इसे गार्निश कर लेंगे। ये हमारा मुंबई का फेमस cheese masala pav बनके तैयार है। अगर छोटे बच्चे सब्जियां नहीं खा रहे हैं तो आप इसमें थोड़े कम मसाले ऐड करके छोटे बच्चे को भी खाने के लिए दे सकते हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर से अपने घर पे ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब बटन के बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक करें ताकि आपको मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगर आपको मेरा ये वीडियो गुजराती में देखना हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.